1996 में ब्रिटिश एयरवेज के एक विमान ने न्यूयॉर्क से लंदन तक की उड़ान 2 घंटे और 53 मिनट के रिकॉर्ड वक्त में पूरी की, लेकिन आज उसी हवाई मार्ग पर उड़ान भरने वाले यात्रियों को कम से कम 6 घंटे बिताने पड़ते हैं, यानी लगभग दुगना समय। ऐसी दुनिया में जहां सब कुछ तेज होता जा रहा है, कमर्शियल उड़ानें पीछे क्यों रह गईं? ब्रिटिश और फ्रेंच द्वारा बनाए कॉन्कोर्ड ने 1970 के दशक में यात्रियों को ले जाना शुरू किया। कॉन्कोर्ड्स न्यूयॉर्क, पेरिस, बहरीन और सिंगापुर जैसी जगहों पर आते जाते रहते थे। उनकी रफ्तार 2000 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा थी, आम विमान की रफ्तार से कम से कम दो गुनी। हालांकि ये साउंड की स्पीड से भी लगभग 800 किलोमीटर प्रति घंटे ज्यादा थी, जो कि नीचे मौजूद लोगों के लिए एक समस्या थी। जब कोई ऑब्जेक्ट सुपरसोनिक स्पीड से जाता है तो लगातार एक शॉक वेव पैदा करता है, जिसे सोनिक बूम कहते हैं। इससे बेहद तेज और ऊंची आवाज आती है, जिससे खिड़कियां हिलती हैं और बिल्डिंग्स के इंजर पिंजर ढीले हो जाते हैं। चूंकि 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ने वाला विमान जमीन पर 80 किलोमीटर के डायमीटर के इलाके पर असर डाल सकता है, इसीलिए लोगों की शिकायतों के बाद कॉन्कोर्ड को सिर्फ समुद्र के ऊपर से उड़ाया जाता। इस पाबंदी और ईंधन तथा इंजीनियरिंग चुनौतियों की वजह से सुपरसोनिक उड़ानें एयरलाइंस और यात्रियों दोनों के लिए बहुत महंगी साबित हुईं। आज अकेले ट्रांस अटलांटिक राउंड ट्रिप की कीमत $10,000 के बराबर या ज्यादा हो सकती है। 11 सितंबर 2001 के बाद उड़ानों की मांग में कमी के चलते जब एयरलाइन इंडस्ट्री पर दबाव पड़ा, ये फायदेमंद नहीं रही और कॉन्कोर्ड को 2003 में रिटायर कर दिया गया। आज भी सुपरफास्ट उड़ानें हैं तो सही, लेकिन वे आम कमर्शियल उड़ानें नहीं हैं। हम सोच सकते हैं कि फ्लाइट टेक्नोलॉजी में विकास तेज उड़ानों को कम खर्चीला बना देगा, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। सबसे बड़ी चिंताओं में से एक है फ्यूल इकोनॉमी। पिछले दशकों में जेट इंजन्स काफी बेहतर हो गए हैं। ज्यादा हवा लेकर ज्यादा थ्रस्ट पैदा करते हैं और उतने ही फ्यूल में ज्यादा दूरी तय करते हैं। लेकिन यह बेहतरी सिर्फ तभी काम करती है जब रफ्तार 900 किलोमीटर प्रति घंटे से कम हो, मतलब कॉन्कोर्ड की रफ्तार से आधी। इससे ज्यादा तेज उड़ने पर ज्यादा हवा अंदर जाएगी और हर किलोमीटर के लिए अधिक फ्यूल लगेगा। एक आम ट्रांस अटलांटिक उड़ान में आज भी 1.5 लाख लीटर फ्यूल लगता है, जो एयरलाइन के कुल खर्चे का 20% से ज्यादा है।
अगर फ्यूल इकोनॉमी पर ध्यान न देकर रफ्तार बढ़ाई गई तो लागत और पर्यावरण को क्षति दोनों ही काफी बढ़ जाएंगे। क्या ज्यादा फ्यूल खर्च किए बिना विमान को तेज उड़ाने के तरीके हैं? विंग स्वीप को एडजस्ट करके या जिस एंगल से विंग्स फ्यूजलाज को बाहर निकालते हैं या विंग्स को करीब लाकर एरोडायनेमिक ड्रैग कम होगा और विमान की रफ्तार बढ़ जाएगी। लेकिन फिर उतने ही चौड़े विंग स्पैन के लिए विंग्स को लंबा बनाना होगा, जिसमें मटेरियल ज्यादा लगेगा और वजन बढ़ जाएगा और ज्यादा फ्यूल खर्च होगा। विमानों को रीडिजाइन करके ज्यादा एरोडायनेमिक बनाया जा सकता है, लेकिन इससे वो बहुत महंगे हो जाएंगे। एयरलाइंस ने पाया है कि आमतौर पर ग्राहक तेज उड़ानें तो चाहते हैं, पर ज्यादा खर्च उठाना नहीं चाहते। बेशक मिलिट्री एयरक्राफ्ट पानी के ऊपर आसमान में तेजी से उड़ सकते हैं, लेकिन सुपरसोनिक कमर्शियल उड़ानें एक छोटी और असफल कोशिश थी। लेकिन हाल ही में हुआ विकास उन्हें दोबारा मुमकिन बना सकता है। नासा और डार्पा की रिसर्च से पता चला कि विमान का शेप बदलकर उसके सोनिक बूम को 1/3 तक कम किया जा सकता है, नाक को और लंबा और पैना बनाकर शॉकवेव को छोटे छोटे हिस्सों में बांटा जा सकता है, जबकि एक दूसरे डिजाइन में विंग्स के दो सेट्स हैं जिनकी वेव्स एक दूसरे को कैंसिल करती हैं। नई टेक्नोलॉजीज अल्टरनेटिव और सिंथेटिक फ्यूल्स या हाइब्रिड इलेक्ट्रिक विमानों के जरिए ईंधन खपत की चुनौतियों को कम कर सकती हैं। हो सकता है किसी दिन धीमी उड़ानों का ये दौर उड़ान इतिहास में महज एक अंतराल साबित हो। इन वीडियोस के जरिए सीखते रहें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। कुछ नया सीखने का मौका कभी ना गंवाएं।